हेलो एवरीवन, chawal ki Roti, जी हाँ राइस की रोटी, ये भी बहुत सॉफ्ट बनती है और खाने में बहुत टेस्टी लगती है। तो आज हम देखने वाले हैं चावल के रोटी की रेसिपी, जो कि बहुत ही आसान है बनाना, लेकिन आपको तरीका मालूम होना चाहिए कि चावल की रोटी बनाते कैसे है, इसका आटा कैसे गूंथना है, इससे लेके मैं इसकी रोटी कैसे बनानी है, ये भी इस वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ। और ये रोटी को सेकना कैसे है, ये सब बातें बहुत इंपॉर्टेंट है, तो अंत तक बने रहे मेरे वीडियो में। तो आइए फटाफट बनाना शुरू करते हैं हम चावल की रोटी, rice roti जिसे भाकरी भी बोलते हैं। तो इसके लिए मैंने एक कढ़ाई गैस पे चढ़ा दी। यहाँ पे एक कप पानी यहाँ पे हम चढ़ा देंगे कढ़ाई में, और इसमें तुरंत हम डालेंगे थोड़ा सा नमक, वन फोर्थ चम्मच जितना नमक डालेंगे और बिल्कुल वन फोर्थ चम्मच जितना हम तेल डालेंगे। अब इसे हम उबाल आने देंगे। एक अच्छा उबाल आने के बाद हम आगे की प्रोसीजर शुरू करेंगे। तो यहाँ पे अच्छा सा उबाल यहाँ पे आ चुका है। उबाल आने के बाद गैस की फ्लेम को हम लो कर देंगे। अब इसमें ऐड करेंगे हम एक कप rice floor. चावल का आटा है, ये रेडीमेड है, आप घर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये उबाल आए हुए पानी में हम चावल का आटा डालेंगे। गर्म पानी में हम आटा डालेंगे तो उसकी गुठलियाँ नहीं बनती हैं, बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाता है। और मैंने यहाँ पे एक कप पानी और एक कप चावल का आटा सेम क्वांटिटी में लिया है। मतलब जिस कटोरी से मैंने पानी लिया है सेम उसी कटोरी से rice floor भी लिया है। तो अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे बस, और गैस की फ्लेम को हम यहाँ पे बंद कर देंगे। अच्छे से मिक्स होने के बाद हम इसे ढक के रखेंगे सात आठ मिनट के लिए। बहुत ज़्यादा नहीं, पाँच से सात आठ मिनट तक हम इसे ढक के रख सकते हैं। अब यहाँ पे मैं सात आठ मिनट हो चुके हैं। अब एक बड़ी प्लेट ली है मैंने, उसमें अब ये निकाल लेते हैं। ये अभी भले ही हमें सूखा सूखा लग रहा है, लेकिन जब हम इसे ये करेंगे ना, स्मैश करेंगे, अच्छे से रगड़ेंगे, तो ये बहुत ही अच्छे से आटा बन जाएगा। तो पहले गरम है तो हम चम्मच की सहायता से इसे स्मैश करते हैं। तो आप चाहे तो यहाँ पे एक कटोरी भी ले सकते हैं, उससे भी स्मैश कर सकते हैं। ये हाथ में काफ़ी गर्म लग रहा है, अभी भी इसमें से भाप निकल रही है। तो मैं क्या करती हूँ, थोड़ा पानी लेती हूँ ठंडा, उसमें हाथ डुबा लेती हूँ और इसको मैं स्मैश करते जाती हूँ। जैसे ही हाथ में गर्म लगता है, पानी में हाथ डुबा देती हूँ ठंडे पानी में और इसे स्मैश करते जाती हूँ। तो ये बहुत ही अच्छे से गरम गरम रहते ही हमें इसे स्मैश कर लेना है, अच्छे से मल लेना है। अच्छे से रगड़ रगड़ के लगभग पाँच से सात मिनट तक हमें ये प्रोसीजर करना है, तभी हमारी रोटी जो है काफ़ी सॉफ्ट बनेगी। यहाँ पे ये प्रोसीजर बहुत ज़रूरी है। बीच बीच में पानी में हाथ लगाते रहिए जब तक कि आटा ठंडा नहीं होता चावल का, तब तक हम पानी का हाथ ले लेके इसे स्मैश करते रहेंगे। देखिए स्टार्टिंग में ये कितना सूखा सूखा सा लग रहा था, अभी अच्छे से इसका आटा हम गूंद सकते हैं।
ज़्यादा पानी नहीं लेना है हाथ में, सिर्फ हाथ को पानी में डुबाना है ताकि हमको गर्म ना लगे। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हो तो मेरा चैनल Trupti's Food ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन दबाइए ताकि नोटिफिकेशन, मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो इसे लगभग मैंने अच्छे से स्मैश कर लिया है। अब थोड़ा सा तेल लगा के हम इसे और चिकना बना लेंगे बढ़िया, ताकि ये हाथ में नहीं चिपकेगा। अच्छे से रगड़ रगड़ के इसे हमें सॉफ्ट बना लेना है डो को, ताकि हमारी रोटियां बहुत अच्छे से सॉफ्ट बने। लगभग पाँच से सात मिनट तक मैंने ये किया है। इसको अच्छे से रगड़ रगड़ के मैंने स्मैश कर लिया है और तेल थोड़ा थोड़ा सा, बिल्कुल थोड़ा सा तेल लगा के हम इसे बढ़िया चिकना बना लेंगे। अब लगभग ये होते आया है, हमारा डो तैयार होते आया है। तो अब हम इसकी लोइयाँ बना लेंगे। मैं इसकी सिर्फ तीन रोटियाँ बनाने वाली हूँ, क्योंकि इसकी रोटियाँ के लिए बड़ा बड़ा सा हमें डो लेना पड़ता है। और इस तरह से मैं इसकी तीन डो मैंने बना लिए हैं। अब इसकी ये निशानी है कि यहाँ पे अगर बिल्कुल दरारें ना पड़े, क्रैक ना पड़े ना, तो ये हमारा आटा बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार है। इस तरह का आटा हमको चाहिए। अब हम फटाफट इसकी रोटियां बेल लेते हैं। रोटी बेलने के लिए सूखा आटा और थोड़ा सा तेल भी रखा है साथ में। जब हम रोटी बनाने के लिए लेंगे तब इसको हम एक आधा मिनट तक और थोड़ा सा मसल लेंगे, ताकि रोटी बेलते वक्त ये इसकी दरारें ना फटे। हर एक रोटी बेलने से पहले हमें डो को थोड़ा सा इस तरह से मसल लेना है और फिर सूखा आटा लगा के चकने पे हम इसे बेलते जाएंगे। तो इसके बेलने का भी एक ख़ास तरीका है। जैसे हम रोटी बिल्कुल बिंदास बेलते हैं ऐसे नहीं बेलना है, इसे बिल्कुल हल्के हाथों से बेलना है। बेलन पे ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है, हल्के हल्के हाथों से हाथ चलाना है और एकदम से उसको बेलना नहीं है, इसको बीच बीच में उठाना है ताकि ये चकने को चिपक ना जाए। ये बहुत जल्दी चकने और बेल, बेलन को चिपक जाता है आटा, तो हम इसको बार बार उठाते जाएंगे, बेलते जाएंगे, बीच बीच में उठाते जाएंगे और बेलते जाएंगे। इस तरह से इसे बेलेंगे तो ये बिल्कुल फटेगा नहीं और बहुत ही अच्छे से किनारे भी नहीं फटेंगे और रोटी बहुत ही अच्छे से पतली पतली बेल के तैयार हो जाएगी। तो अंदाज़ा लेते रहिए, एक ही साथ बहुत सारा आटा मत लगा दीजिए, थोड़ा थोड़ा आटा ज़रूरत के हिसाब से लगाते जाइए और रोटी को बीच बीच में उठाते जाइए और बेलते जाइए। इस तरह से आप बहुत ही अच्छा से फाइन एक रोटी बेल सकते हैं चावल के आटे की। जैसे कि मैंने यहाँ पे रोटी ऑलमोस्ट बेल ली है, बहुत ही पतली पतली सी रोटी मैंने यहाँ बेल ली है। सूखा आटा जो थोड़ा बहुत है उसे हम निकाल लेते हैं हाथ की सहायता से।
अब इसे हम सेक लेंगे। तो मैंने पहले ही तवा जो है गरम करने के लिए रख दिया था। तो ये लोहे का तवा है, लोहे के तवे पे ही मोस्टली इसे बनाते हैं। थोड़ा सा कपड़े से साफ़ कर लेते हैं, गरम अच्छा गरम होने देना है और बाद में डालते वक्त हमें गैस की फ्लेम लो कर देनी है। और रोटी डालने के बाद फिर से गैस की फ्लेम को हाई पे कर देना है। थोड़ी सी पकने के बाद रोटी को हम एक बार पलट देंगे और जब पलटेंगे ना तो उसको दाग नहीं होना चाहिए, ऐसे पलटेंगे। फिर जब पलट देंगे तब उसको दाग होने चाहिए। मतलब मैंने सिर्फ दो बार पलटी है और दो बार में ही देखिए वो बहुत ही अच्छे से फूल जाती है, बहुत ही परफेक्ट बन जाती है रोटी हमारी, बहुत ही बढ़िया फूल के आती है। हर रोटी ऐसे ही फूलेगी आप अगर आप इस तरह से उसे सेकेंगे तो। तो दोनों तरफ से अच्छे से सेक लेंगे ताकि कच्ची नहीं रहनी चाहिए। अच्छे से सेकने के बाद हम इसे कपड़े पर रखेंगे, डायरेक्ट बर्तन में नहीं रखना है हमें, इसे कपड़े के ऊपर में रखना है ताकि ये सॉफ्ट बने। इसी तरह से मैं दूसरी रोटी भी यहाँ आपके सेक के दिखाती हूँ। पहले हम तवे को साफ़ कर लेंगे, फिर उस पर रोटी डालेंगे। रोटी को थोड़ा सा सेट होने देंगे और फिर उस तवे पे ऐसी हिलनी चाहिए रोटी बराबर। गैस की फ्लेम हाई पे रखेंगे रोटी डालने के बाद और थोड़ी सी पकने के बाद हम पलट देंगे। पलटते वक्त नीचे से दाग नहीं होने चाहिए, सफ़ेद रोटी होनी चाहिए और पलटने के बाद फिर उसको दाग होने चाहिए, नीचे से अच्छे से दाग आने चाहिए और ऊपर से ऐसे बबल्स आ जाते हैं। फिर हम इसे पलट देंगे और जैसे ही हम सेकंड टाइम पलटेंगे रोटी बहुत ही बढ़िया फूल के आ जाएगी। हर रोटी आपकी इसी तरह से फूलेगी और बढ़िया बन जाएगी, एकदम सॉफ्ट बनेगी और खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है। मसालेदार सब्जियों के साथ और नॉनवेज के साथ भी इसे खाया जाता है। तो दोनों तरफ से अच्छे से सेक लेंगे और इसे भी हम कपड़े पे रखेंगे डायरेक्ट, इसमें बर्तन में नहीं रखना है, कपड़े के ऊपर रखना है इसे। तो कोई कोई रोटी चिपक जाती है, फूलने से मना कर देती है, तो उसको हम इस तरह से फुलाएंगे तो ये बहुत ही बढ़िया फूल जाएगी। कपड़े से दबा दबा के फुलाएंगे। तो यहाँ पे बन के तैयार है हमारी सॉफ्ट सी चावल की रोटी, राइस की रोटी जिसे भाकरी भी बोलते हैं। ये हमारी चावल की भाकरी बनके सॉफ्ट सी तैयार है। तो आज की रेसिपी आपको कैसे लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।